नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं Poonam Rathod Vasudev school group YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। विषय हिंदी कक्षा सात, द्वितीय सत्र, लेक्चर नंबर तीसरा। तो मित्रों, हम लोग आपका चैप्टर दसवां पेज पेज नंबर साठ पर देखेंगे अंदाज अपना अपना। तो हमने पेज नंबर उनसाठ पर देखा था कि कैसे दो तर्क लगाए थे, हमने किससे सुने थे। तो आज हम पेज नंबर साठ पर आपको दिया गया है तर्क की लगाम कल्पना के घोड़े, वो देखेंगे किससे। तो चलो आप लोग सबका ध्यान बुक में। तो अगली बार हमने देखा था ना अगले अगले लेक्चर में कि दिमागी दौड़ परे भावेश भाई वकील का किस्सा था और परेश भाई नामक जो जो किसान थे उसका किस्सा था। दोनों के घर में जो हुआ था उसका हमने तर्क लगाया था। आप आप लोगों ने अपने अंदाज में कुछ सोचा था। तो आज ऐसा तीसरा किस्सा हम देखेंगे। तो चलो बुक में ध्यान। आप साइकिल पर स्कूल जा रहे हैं, रास्ते में देखा तो एक आदमी हाथ हिलाकर आपको रुकने का इशारा कर रहा था। आप साइकिल पर स्कूल जा रहे हैं, साइकिल चला के। रास्ते में आपने देखा कि एक आदमी हाथ हिलाकर आपको रुकने का इशारा कर रहा है, वो कह रहा है रुको, हाथ हिलाकर ऐसा कर रहा है। आप रुके, आप रुक गए। उसने कहा कि बगल वाले गांव में मेरा जाना जरूर है, बगल वाले यानी कि पास वाले गांव में मेरा जाना जरूरी है। उसने अपने आपसे ये कहा कि पास वाले गांव में मेरा जाना जरूरी है। आपने उस आदमी को साइकिल पर बिठाया और पास वाले गांव तक पहुंचाया। आपने उस आदमी को अपने साइकिल पर बिठाया, उसने आपको बोला कि मेरा पास वाले गांव में जाना जरूरी है, तो उसने आप उस आदमी को आपने साइकिल पर बिठाया और पास वाले गांव तक पहुंचाया। वहां जाकर आपको पता चला कि वहां एक जादूगर का कार्यक्रम होना होने वाला है। वहां जाकर आपको क्या पता चला कि एक जादूगर का कार्यक्रम होने वाला है वहां, और वह आदमी उसका सहायक है, और वह आदमी उसका सहायक है, मददगार है। उस आदमी ने आपको जादू के खेल देखने का अनुरोध किया। उस आदमी ने आपको क्या, आपने मदद की उस आदमी ने, आदमी की, तो उसने कहा कि आप भी रुक जाए और जादू का खेल देख कर जाए, ऐसा अनुरोध किया। पर पाठशाला पहुंचने में देरी हो जाएगी। पर आप तो कहाँ जा रहे थे, स्कूल जा रहे थे, बराबर। और रास्ते में ये लोग आदमी आपको मिल गया और उसने कहा कि मुझे बगल वाले गांव में पहुंचा दो, मेरा वहां जाना जरूरी है। पर उसने अनुरोध किया आपको, पर आपको तो पाठशाला पहुंचना है ना, तो उसमें देरी हो जाएगी पाठशाला स्कूल पहुंचने में। यह सोचकर आपने मना कर दिया, यह सोचकर आपने मना कर दिया कि नहीं, मैं जादू के खेल देखने बैठ जाऊंगा तो मुझे देरी हो जाएगी।
उस आदमी ने सारी बात जादूगर को बताई। अब उस आदमी जो जादूगर का मददगार था, सहायक था, उसने ये सब बात आपको, आपकी जो बात थी वो जादूगर को बताई कि इस बच्चे ने मुझे मदद की है, मुझे यहाँ तक ले आया है। जादूगर ने खुश होकर आपको एक करामाती चश्मे दिए और कहा कि अब जादूगर ने क्या किया, सारी बात सुनकर आपको एक करामाती चश्मे दिए, एक जादुई चश्मे दिए और कहा कि क्या कहा कि इसे पहनने से तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे। उसने बोला कि यह चश्मे देखकर तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे, तुम्हें कोई देख नहीं पाएगा। तुम सबको देख पाओगे पर तुम्हें कोई देख नहीं पाएगा। इसका असर एक हफ्ते तक रहेगा, एक हफ्ते तक इसका असर रहेगा। आगे देखिए, आप चश्मा लेकर वापस अपने गांव की पाठशाला में आए और अब आप ये चश्मे लेकर वापस अपने गांव की पाठशाला में आ गए। वहां से घर गए। दूसरे रोज नहा धोकर आईने में सामने अपने चश्मे पहने। दूसरे दिन नहा धोकर आईने के सामने अपने चश्मे पहने। आईने में देखा तो सचमुच आप गायब हो चुके थे। तो जादूगर ने जादुई चश्मे दिए थे ना कि आप देख सकोगे पर आपको कोई देख नहीं सकेगा। तो उसमें आईने आईने में देखा तो सचमुच आप गायब हो चुके हो। तो अब आप ही बताए, हमें बताइए कि आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या करेंगे। आपके पास वो जादुई चश्मे आ गए हैं तो वो चश्मे पहनकर आप लोग कहाँ कहाँ जाओगे और क्या क्या करेंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, आपको तर्क लगाना है। यहाँ देखो, ये शीर्षक ही ऐसा है, तर्क की लगाम कल्पना के घोड़े। तर्क की लगाम से कल्पना का घोड़ा चलाना है। आपको कल्पना करनी है कि मैं मुझे सच में ऐसे चश्मे मिल जाए तो मैं कहाँ कहाँ जाऊँगा, क्या क्या करूँगा। आपको बोला है ना, अब आप हमें बताएं कि आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या करेंगे। तो आप सब लोग सोचो, आपको भी ऐसे कोई चश्मे मिल जाए, जादुई चश्मे, करामाती चश्मे, तो आप कहाँ कहाँ जाएंगे, उसके उससे क्या क्या, उसके लाभ कितने लोगे, नुकसान कितने होंगे, वो सब आपके तर्क लगाए, अपने अंदाज में सोचिए। चलो, सबको सोचना है क्या क्या करेंगे। चलो तो हम देखते हैं हम क्या क्या करेंगे। उत्तर में देखो, जादुई चश्मा पहनकर मैं एक पहला तर्क हम क्या लगाए कि हलवाई की दुकान में जाकर मन चाही मिठाई खाऊंगा। चश्मे पहने हैं, हलवाई तो देख नहीं पाएगा आपको, तो मन हलवाई की दुकान में जाकर मैं मन चाही मिठाई खाऊंगा। दूसरा, मुफ्त में फिल्म या नाटक देखाऊंगा। मुफ्त में ही जाना है ना, सामने वाली व्यक्ति तो आपको देख नहीं पाएंगी। मुफ्त में फिल्म या नाटक दिखाऊंगा, मुफ्त में जादू के खेल दिखाऊंगा। तीसरा, चौथा, फूलवाड़ी से फूल तोड़ाऊंगा। पांचवा, पेड़ पर बैठकर फूल तोड़ फल तोड़ तोड़ कर खाऊंगा। छठा, पड़ोसी के घर की चीजें उधर से इधर से उधर रखकर उन्हें डराऊंगा। देखो, हमने ये छह तर्क लगाए, तर्क की लगाम कल्पना के घोड़े, छह तर्क लगाए ना हमने कि हलवाई की दुकान में जाकर मन चाही मिठाई खाऊँगा, मुफ्त में फिल्म या नाटक दिखाऊंगा, हमारे पास वो जादुई चश्मे होंगे तो मुफ्त में जादू के खेल दिखाऊंगा, फुलवारी से फूल तोड़ के लाऊंगा, पेड़ पर बैठकर फूल तोड़ तोड़ कर खाऊंगा, पड़ोसी के घर की चीज़ें इधर से उधर रख कर उन्हें डराऊंगा। इधर से उधर रख जो चीज़ें हम रख देखेंगे देंगे तो उसको लगेगा कि हमारे घर में कोई भूत आया, क्या हुआ, ये क्या चमत्कार हो रहा है, वो वो तो आपको देख नहीं पाएंगे। तो ऐसे हमें तर्क लगाए, ये छह तर्क लगाए कि क्या क्या हो सकता है, ऐसा कभी हुए आपके साथ तो आप क्या क्या करोगे, ऐसे हमने तर्क लगाए ये जादुई चश्मे पहन कर। तो, तो मित्रों देखा ना आपने कैसे कैसे हमें किस्से दिए गए हैं और हमें अपने विचार के तर्क लगाने हैं। तो ये आपको रफ बुक में एक बार तर्क लिखने हैं। तो मित्रों चलो अब दूसरा किस्सा, उसके नीचे पेज नंबर साठ पर ही नीचे वाला जो किस्सा है वो, पूरे दिन की पढ़ाई और खेल कूद के बाद रात को आपकी आंख लग गई। आप पूरे दिन पढ़ाई करते हो, खेल कूद करते हो, तो आप रात को आपकी आंख लग गई, आपको नींद आ गई। आंख लग गई का मतलब क्या होता है, नींद आ गई। नींद में आपने एक सपना देखा, नींद में आपने एक सपना देखा, आपको सपना आया। आप घूमते घूमते बहुत दूर निकल गए, आप घूमते घूमने गए हैं और घूमते घूमते बहुत दूर निकल गए आपके घर से। आप नदी पहाड़ों के अद्भुत सौंदर्य में लीन हो गए और नदी और पहाड़ों के अद्भुत सौंदर्य में लीन हो गए। आपको पता भी न चला और आप चलते चलते जंगल में पहुंच गए। आपको पता न चला कि कब जंगल में पहुंच गए, इतना दूर तक चले गए आप अपने घर से। यकायक आपके सामने एक शेर आ गया। यकायक यानी कि एकाएक, आप हम लोग कहते हैं ना एकाएक, यकायक, अचानक, अचानक आपके सामने एक शेर आ गया। शेर को देखकर आपको होश आया, आपको होश आया शेर को देखकर कि मैं कहाँ हूँ। आप घबरा गए। शेर हमारे सामने आए तो हम घबरा ही जाएंगे ना, क्योंकि वो हिंसक प्राणी है, इसलिए मारे डर के आंखें बंद कर दी आपने, डर के मारे आंखें बंद कर दी कि अब क्या होगा, डर लगने लगा आप लोगों को। आपने ईश्वर को याद किया और कहा, आपने ईश्वर को, भगवान को, जब हम मुसीबत में होते हैं तो हमें माँ और भगवान की याद आती है ना, तो आपने ईश्वर को याद किया, काश मेरे पास पंछी की तरह पंख होते तो। और आपने भगवान से प्रार्थना की और याद किया भगवान को कि काश मेरे पास भी पंछी की तरह, पक्षियों की तरह पंख होते तो, पाखें होती तो। तभी चमत्कार हुआ और आपके हाथ की जगह पंख उग गए। तभी एकाएक चमत्कार हो गया और आपके हाथ की जगह क्या हो गया, पंख लग गए आपको, चमत्कार किया।
आप उठकर वापस घर आ गए और आप उठकर के वापस घर आ गए। आप बड़े खुश थे। अब आप खुश थे कि आप बच गए थे डरावने पशु से। जान भी बची और पंख भी मिल गए। अब आप खुश थे कि हम मेरी जान भी बच गई और मैं मेरे मुझको पंख भी मिल गए। सपना टूटा, आपका सपना टूटा, वो तो एक सपना ही था ना। अब आप उठ गए, सपना टूटा। आपने नींद से आंखें खोली, अब आपने नींद से आंखें खोली, आपने पाया कि आपको हकीकत में हाथों की जगह पंख मिल गए। तो अब आप लोगों ने क्या पाया कि हकीकत में आँख हाथ की तर हाथ की जगह पंख मिल गए। यहाँ पे हा, आपके हाथ है वो हाथ नहीं रहे, अब वहाँ पंख लग गए हैं। तो मेरे परिंदे दोस्तों, अब बताइए कि आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या देखेंगे। तो आपको आपको विचारना है, तर्क लगाना है कि मेरे हाथ नहीं है, हाथ की जगह पंख लग गए हैं, तो ये पंख से मैं उड़ सकता हूँ, उड़ सकती हूँ, बराबर। तो मैं क्या करूँगा, कहाँ कहाँ जाऊँगा, क्या क्या देखूँगा, ये आपको तर्क लगाना है, आपको बताना है। तो चलो मित्रों, आप सब पहले तर्क लगाए, अपने अपने अंदाज में विचारिए कि आप उस ये पंख से कहाँ जाओगे, क्या करोगे, क्या देखोगे। आपको उड़ना आता है, अब पंख है तो जैसे पक्षी उड़ते हैं वैसे ही आपको भी पंख लगे हुए, तो आप क्या करोगे। तो देख, चलो हम उत्तर देखते हैं। उड़ने के पंख मिल जाने पर मैं आसमान में बादल के पास जाकर उन्हें देखूंगा। दूसरा, मैं पक्षियों से मित्रता करूंगा। पक्षी भी उड़ उड़ते हो ना, तो आप लोगों भी उड़ने के पंख मिले हैं तो आप उससे मित्रता करेंगे, उसे दोस्त बनाएंगे। मैं पक्षियों के साथ उड़ने की शर्त लगाऊंगा। अब आप भी उड़ सकते हैं, तो कि कह रहे हैं कि मैं पक्षियों के साथ उड़ने की शर्त लगाऊंगे। मैं उड़कर बाजार से चीज़ें ले आऊँगा। अब उड़कर जो चीज़ें बाजार से लानी होंगी वे ले आऊँगा। मैं पेड़ों पर बैठकर फल तोड़कर खाऊंगा। मैं पेड़ों ऊपर बैठकर फल तोड़कर खाऊंगा पेड़ पर से। मैं पहाड़ों पर जाकर आनंद मनाऊंगा। पहाड़ों पर जाकर आनंद मनाऊंगा। मैं दूर रहने वाले मित्रों के घर जल्दी पहुंच जाऊंगा। उड़कर जो मित्र दूर रहता है उसके घर जल्दी पहुंच जाऊंगा। मैं जंगल में जाकर शेरों तथा बाघों की बाघों को नज़दीक से देखूंगा। अब कहता है कि, कि मैं जंगल में जाकर शेरों तथा बाघों को नज़दीक से देखूंगा। तो ऐसे ऐसे हमने तर्क देखे। फिर एक फिर फिर भी फिर एक बार ले लेंगे। क्या क्या कहा कि मैं आसमान में बादल के पास जाकर उन्हें देखूंगा, मैं पक्षियों से मित्रता करूंगा, मैं पक्षियों के साथ उड़ने की शर्त लगाऊंगा, मैं उड़कर बाजार से चीज़ें ले आऊँगा, मैं पेड़ों पर बैठकर फल तोड़कर खाऊंगा, मैं पहाड़ों पर बैठकर फूल तोड़कर खाऊंगा, मैं पहाड़ों पर जाकर आनंद मनाऊंगा, मैं दूर रहने वाले मित्रों के घर जल्दी पहुंच जाऊंगा और मैं जंगल में जाकर शेरों तथा बाघों को नज़दीक से देखूंगा। तो मित्रों, आपने देखा नहीं कि कैसे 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 तर्क लगाए हमने। तो हमने इस चैप्टर में चार किस्से ऐसे सुने, परेश भाई, भावेश भाई वकील का, किसान वक्त પછી परेश भाई वकील किसान जो मटका हिरल ने रखा था वो, પછી सेजल दो गमला लाई थी। फिर हमने ये आज देखा तर्क की लगाम और कल्पना के घोड़े, और ये हमने देखा कि आपको पंख लग गए हैं, आपको सपना आ गया, शेर आप आपके सामने आ गया और आपने भगवान से प्रार्थना की तो आपको पंख मिल गए। तो अब हमने इसके तर्क लगाए और अपने अंदाज में देखा कि क्या क्या हो सकता है। हम, हमें अपने अंदाज में, अपने विचार में सोचना है कि कभी ऐसा हो हो जाए हमारे साथ तो हम क्या क्या कैसी कैसी परिस्थिति में अपने विचार ले सकते हैं। तो मित्रों, पेज नंबर इकसठ पर देखिए। इस बार आपकी मज़ेदार और अनोखी कसौटी होने वाली है। एक बड़ा जहाज आपको निर्जन द्वीप पर ले जाने वाला है। वहाँ केवल मिट्टी, कंकड़, पत्थर, पहाड़ और समुद्री पानी ही है। क्या कहा है कि इस बार आपकी मज़ेदार और अनोखी कसौटी होने वाली है। एक कसौटी हुई आपकी परीक्षा है। एक बड़ा जहाज आपको निर्जन द्वीप पर ले जाने वाला है। निर्जन, वहाँ कोई लोग नहीं रहते, वैसे निर्जन द्वीप पर ले जाने वाला है। वहाँ केवल मिट्टी, कंकड़, पत्थर, पहाड़ और समुद्री पानी ही है। वहाँ क्या है? केवल मिट्टी है, कंकड़ है, पत्थर है, पहाड़ और समुद्री पानी ही है। मेरे बुद्धिमान दोस्त, वहाँ एक हफ्ते तक सुख चैन से रहने के लिए आप अपने साथ क्या क्या ले जाएंगे, सूची बनाए। क्या कहते हैं? मेरे बुद्धिमान दोस्त, वहाँ एक हफ्ते तक आपको रहना है, वहाँ सुख चैन से आप रह सके और आपको कोई मुश्किल ही न हो, इसके लिए आप अपने साथ क्या ले जाएंगे, उसकी आपको सूची बनानी है। आपको विचार करना है, अंदाज लगाना है, अपने तर्क से अंदाज लगाना है कि हम क्या क्या ले जाएंगे, हमारे जो जीने के लिए ज़रूरी है उसके अलावा हम क्या क्या वस्तु वहाँ पे ले जाएंगे। तो आपको ये सूची बनानी है और अपने अंदाज में कहना है। तो मैंने आपको ये पांच किस्से सुनाए और उसके तर्क हमने लगाए, हमने उसके उत्तर भी देखे, जवाब भी देखे कि हमारे पास करामती चश्मे हो तो हम क्या करेंगे, फिर हमारे पंख हो, आपके पास पंख हो तो आप क्या करेंगे, ये वो सब हमने तर्क लगाए, देखे। तो आपको आज होमवर्क में ये पेज नंबर इकसठ पर जो दिया गया है वो देखना है और उसकी सूची बनानी है। अगले लेक्चर में फिर मिलेंगे। अस्तु, जय हिंद।